भारत माता की गुजरात के राजपाल आचार्य देवरत जी गुजरात के लोग प्रियम्मुक्मंत्री भुपेंदर भाई पटेल केंदरियम्मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी पुर्शोत अमुरुपाराजी संसत में मेरे साथी स्वियार पाटी अमूल चैर्मेन शामरबाई और यहां इतनी बड़ी संख्या में पदारे मेरे पहरे भाई और भेनो गुजरात के गावों ने मिलकर पचांस वर्स पहले जो पउधा लगाया था वो आज विशाल बटब्रुक्ष बन गया है और इस विशाल बटब्रुक्ष की शाखाएं आज देश विदेश तक फैल चुकी है गुजरात कोपरेटिव मिलक मार्केटिंग फैडरसन की स्वर्ण जैंती पर आप सभी को बहुत बहुत सुपकामनाएं गुजरात की दूद समितियों से जुड़े प्रत्यक ब्यक्ति का हर पुरोष हर महिला का भी मैं अभिनंदन करता हूँ और इसके साथ हमारे एक और साथी है जो डेरी सेक्टर के सबसे बड़े स्टेक होल्डर है मैं उन्हें भी प्रणाम करता हूँ ये स्टेक होल्डर ये साजिदार है हमारा पशुधन मैं आज इस यात्रा को सफल बनाने में पशुधन के कॉंट्रिबुशन को भी सम्मानित करता हूँ उनके पती आदर व्यक्त करता हूँ इनके बिना डेरी सेक्टर की कलपना भी नहीं हो सकती इसलिए मेरा देश के पशुधन को भी प्रणाम भायों और भेनों भारत की आजादी के बाद देश में बहुत से ब्रेंड बने लेकिन अमूल जैसा कोई नहीं आज अमूल भारत के पशुपालकों के सामर्त की पहचान बन चुका है अमूल याने विश्वास अमूल याने विकास अमूल याने जनभागी दारी अमोल यानि किसानों का ससक्तिकराण अमोल यानि समय के साथ आधुनिक्ता का समावेश अमोल यानि आत्मनिर भर भारत की प्रेणा अमोल यानि बड़े सपने, बड़े संकल्प और उससे भी बड़ी सिद्धिया आज दुनिया के 50 से ज़्यादा देशों में अमोल के प्रोड़क को निर्यात किया जाता है 18,000 से ज़्यादा दुग्त सहकारी मंडली 36 लाग किसानों का नेटवर्क हर दिन 3.5 करोर लीटर से ज़्यादा दूग्त का संग्रहान हर रोज पशुपालकों को 200 करोड रुपे से अधिकान ओनलाइन पेमेंट यह आसान नहीं है छोटे छोटे पशुपालकों की यह संस्ता आज जिस बड़े पेमाने पर काम कर रही हैं वही तो संग्रहन की शक्ती है सहकार की शक्ती है भाई यह और बहनों दुरगामी सोच के साथ लिए गए फैसले कई बार आने वाली पीडियों का भागे कैसे बदल देते हैं अमूल इसका भी यह कुदाहन है आज अमूल के यह नीव सर्दार वलब भाई पट्रेल के मारदर्शन में खेडा मिल्क उनियन के रूप़े रखी गई थी समय के साथ डेरी सहकारिता गुजरात में और व्यपक होती गई और फिर गुजरात मिल्क मार्केडिंग फैडरेशन बनी आज भी यह सरकार और सहकार के ताल मेल का बैतरिन मोडल है ऐसे ही प्रयासों की वज़े से हम आज दुनिया के सबसे बड़े दूद उत्पादक देश है भारत के डेरी सेक्टर में आठ करोड लोग सीज़े जुड़े हुए अगर मैं पिछले दस साल की बात करूँ तो भारत में दूद उत्पादन में करीब करीब साथ प्रतीशत वृत्ती हुई है पिछले दस वर्षों में प्रती व्यक्ती दूद उपलब्दता भी करीब करीब 40 प्रतीशत बड़ी है दुनिया में डेरी सेक्टर सिरफ दो प्रतीशत की दर से आगे बढ़ रहा है जबकि भारत में डेरी सेक्टर छे प्रतीशत की दर से आगे बढ़ रहा है साथियों भारत के डेरी सेक्टर की एक सबसे बड़ी विशेस्ता है जिसकी उतनी चर्चा नहीं होती आज इस अइतिहांसी के अउसर पर मैं इस विशेपर भी विश्तार से चर्चा करना चाहता हूं भारत में दस लात करोट रुपिये के टर्नोवर वाले देरी सेक्टर की मुख्य करता धरता देश की नारी शक्ती है हमारी माताएं है हमारी बहने है हमारी बेटियां है आज देश में धान गेहूं और गन्ने को भी मिला दे तो भी इन फसलों का टर्नोवर दस लाग करोड रुपिये नहीं होता जबकि दस लाग करोड टर्नोवर वाले देरी सेक्टर में सत्तर पतिश्यत काम करने वाली हमारी माताएं बेने बेटियां भारत के देरी सेक्टर के असली रीज असली बेकबॉर्ण यही महिला शक्ती है आज अमूल सफलता की जिस उंचाई पर है वो सिर्फ और सिरफ महिला शक्ती की बज़े से हैं आज जब भारत विमेन लेट डवलप्मेंट के मंतर के साथ आगे बढ़ रहा है तो भारत के डेरी सेक्टर की यह सफलता उसके लिए एक बहुत बड़ी प्रेरणा है मैं मानता हूँ कि भारत को विक्सित बनाने के लिए भारत की प्रत्तेक महिला की आर्थिक शक्ती बढ़नी उतनी ही आवशक्ता है इसलिए हमारी सरकार आज महिलाओं की आर्थिक शक्ती बढ़ाने के लिए भी चौँ तरफा काम कर रही है मुद्रा यूजना के तहट सरकार ने जो तीस लाग करोड उपे से जादा की मदद दी है उसकी करीब सत्तर प्रतिशत लाबारती बहने बेटियां ही है सरकार के प्रयास से पिछले दस साल में महिला सेल्प हेल्प ग्रुप से जुड़ी महिलाओं की संख्या दस करोड को पार कर गई है पिछले दस साल में बाजबास सरकार ने ने छे लाग करोड रुपिये से अधिक की आर्थिक मदद दी सरकार ने पी-ए महावास योजना के तहट देश में जो चार करोड से जाजा गर दिये हैं उनमें से जाजा तर गर भी महिलाओं के नाम है ऐसी अनेक योजनाओं के वज़े से आज समाज में महिलाओं की आर्थिक भागिदारी बड़ी है आपने नमो ड्रोन दीदी अभियान के बारे में जरूर सुना होगा इस अभियान के तहट अभी शरुआत में गाओं के स्वयम साहता समूओं को पंदरा हजार आधुनिक ड्रोन दिये जा रहे हैं ये आधुनिक ड्रोन उडाने के लिए नमो ड्रोन दीदियों को ट्रेनिंग भी दी जा रहे हैं वो दिन दूर नहीं जब गाओं गाओं में नमो ड्रोन दीदियां कीट ना सक छिड़कने से लेकर खाद छिड़कने में भी सबसे आगे रहेगी सात्यों मुझी खुसी है कि हाँ गुजरात में भी हमारी डेरी सहकारी समित्यों में महिलाओं की संख्या लगातार बढ़ रही है मुझी आध है जब मैं गुजरात में था तो हमने डेरी सेक्टर से जुड़ी महिलाओं के लिए एक और बोड़ा काम किया था हमने सुनिस्चित किया कि डेरी का पैसा हमारी बेहनों बेटियों के बैंक कातों में सीधा जमा हो मैं आज इस भावना को विस्तार देने के लिए भी अमुल की प्रसमसा करूंगा हर गाव में माइक्रो एटियम लगने से पस्चू पालकों को पैसा निकाले के लिए बहुत दूर जाने की जरुत नहीं पड़ेगी आने वाले समय में पस्चू पालकों को रूपे केरिक कार देने भी उसके भी योजना है पाइलोट प्रोजेक्क के तौर पर पंच्वाल और बनासकाड़ा में इसकी शुरुवात भी हो चुकी है भाई और बैनों गांदी जी कहते से कि भारत की आत्मा गावा में बसती बिक्सित भारत के निर्माण के लिए भारत की ग्रामिन अर्थ ववस्ता का ससकत होना जरूरी है पहले केंदर में जो सरकारे रही वो ग्रामिन अर्थ ववस्ता की जरूरतों को तुकुड़ों में देखती थैं हम गाओं कहर पहलों को प्रात्विक्ता देते हुए, काम को आगे बढ़ा रहे हैं, हमारा फोकस है छोटे किसान का जीवन कैसे बैतर हूँ, हमारा फोकस है पच्छू पालन का दाइरा कैसे बड़े हमारा फोकस है पच्छू का स्वास कैसे बहतर हो हमारा फोकस है गाउं में पच्छू पालन के साथ ही मचली पालन और मदुमक्खी पालन को कैसे प्रोसाइट किया जाए इसी सोच के साथ हमने पहली बार फशुपालकों और मचली पालकों को भी किसान क्रेडिट कार्ड की सुविदा दी है हमने किसानों को ऐसे आधुनिक बीज दिये हैं जो जलवायू परिवर्तन का मुकाबला कर सके बाजपा सरकार राष्ट्रिय गोकुल मिशन जैसे अभियानों के माध्यम से दुधारू पशुआ की नस्टन सुधार्रे का भी काम कर रही है लंबे समय तक फूट एंड माउट डिसीज मूँ पका और खर पका हमारे पशुआ के लिए बहुत बड़े संकट का कारण रही है इसी बिमारी के कारण हर साल हजारो करोड रुप्य का नुक्सान आप सभी पसुपालों को होता है इसकी रोक्थाम के लिए केंद्र सरकार ने पुरे देश में एक मुप्त टिका करन अभियान चलाया इस अभियान पर पंद्रह हजार करोड रुपे से ज़्यादा खर्च किये जा रहे है इसके तहट साथ करोड टिके लगाए जा चुके है हम 2030 तक फूट एंड माउट डिसिज को चड़ से खत पकरने के लिए काम कर रहे है साथियों पशुदन की समरुत्ति के लिए कल हमारी केमिनेट की मिटिंग थी कल ज़रा केमिनेट मिटिंग हमने देर रात की थी और कल बाजपा सरकार ने केमिनेट में बड़े महत्वपन निर्ड़े लिए नेशनल लाइश्टॉक मिशन में समसोधन करके देशी नस्र की प्रजातियों को बचाने के लिए नए उपायों की गोशना हुई है बंजर जमिन को चार गाह की तरव उप्योग में लाने के लिए भी आर्थिक मदद देने का निर्ड़े लिया गया है सरकार ने पशू दन का भीमा कराने में किसान का कम से कम खर्च हो इसके लिए प्रीमियम की राशी को भी कम करने का फैसला लिया है ये फैसले पशूओं की संख्या बढ़ाने पशू पालकों की आई बढ़ाने में और मददगार साबित होंगे साथियों हम गुजरात के लोग जानते हैं कि पानी का संकट क्या होता है सवराष्ट में कच में उत्तर गुजरात में हमने अकाल के दिनों में हजारों पशूओं को एक सान से दूसरे सान पर मीलो मीलो चलते जाते देखा है हमने पशूओं के मरतित मरते पशूओं के डेर उसकी तस्विरे भी देखी है नर्बना जल पहुंचने के बाद ऐसे ख्षेत्रों का भाग्य बदल गया हम प्रयास कर रहे हैं कि भविश में ऐसी चुदवती से ना जूजना पड़े सरकार ने जो साथ हजार से जादा अमरत सरोवर बनाए हैं वो भी देश की ग्रामिन अर्थ बवस्ता को बहुत मदद करने वाले हैं हमारा प्रयास है कि गाउं में छोटे किसान को आदुनिक टेक्लोजी से भी जोड़े गुजरात में आपने देखा है कि बीते वर्षों में माइक्रो इरिगेशन का दाइरा टपक सिचाय का दाइरा कई गुना बढ़ गया है टपक सिचाय के लिए किसानों को मदद दी जा रही है हमने लागों किसान सबुर्दि केंदर सापित की है ताकि किसानों को गाउं के निकटी वेज्ञानिक सभादान मिल सके जैविक खाद बनाने में किसानों को मदद मिले इसके लिए भी ववस्ताय बनाई जा रही है साथ ही हमारी सरकार का जोर अन्न दाता को उर्जा दाता बनाने के साथ ही उर्वरक दाता बनाने पर भी है हम किसानों को सोलर पम दे रहे हैं खेत की मेड पर ही छोटे-छोटे सोलर प्रांट लगाने के लिए मदद दे रहे हैं इसके अलावा गोबर धन योजना के तहट पर्षू पालकों से गोबर भी खरिद्दे की ववस्ता बनाई जा रही है गोबर से जो हमारे डेरी प्लांट है वहाँ बिजली पैदा की जा रही है बनले में जो जैविक खाद बनती है वो वापस किसानों को बहुत कम कीमत में उपलब्द हो रही है इसे किसान और पसू दोनों को तो लाब होगा ही खेत की मिट्टी के स्वाथ का भी बैतर लाब होगा अमूल ने बडास काठा में जो गोबर गैस प्लांट लगाया है वो इसी दिशा में एक बड़ा कदम है साथ यों हम ग्रामी नार्थे ववस्ता में सहकारिता का दायरा बहुत अधिक बड़ा रहे है इसके लिए पहली बार हमने केंद्र में अलग से सहकारिता मंत्रल ने बनाया अधेश के दो लाग से अधिक गाओं में सहकारी समित्यों का निर्माण किया जा रहा खेती हो पचुपालन हो मठली पालन हो इन सभी सेक्टर्स में ये समित्या मनाई जा रहे है हम तो मेड इन इंडिया यानि मैनुफेक्टरिंग में भी सहकारी समित्यों का प्रोटसाइद कर रहे है उनके लिए टेक्ट को भी बहुत कम किया गया देश पे दस हजार किसान उत्पाद संग यानि एप्पियों मनाई जा रहे है जिन में से लगबग आठ हजार मन भी चपके है ये चोटे किसानों के बड़े संगट रहे है ये चोटे किसान को उत्पाद के साथ साथ कृसी उद्द्यमी और निर्या तक बनानी का मिशन है आज भाजबा सरकार पैस को, एप्पियों को, दूसरी सहकारी समिच्यों को करोन उरुपय की मदद दे रहे है हमने गाउंगों में खेती से जुड़े इंफ्रासेक्टर के लिए एक लाग करोन उरुपय का फंड भी बनाया इस योधिना का लाब भी किसानों के सहकारी संगर्णों को ही हो रहा है साथियों हमारी सरकार पसुपालन से जुड़े इंफ्रासेक्टर को आधुनिक बनाने पर भी रिकॉर्ड निवेश कर रही है इसके लिए 30,000 करोन प्ये का एक स्पेश्यल फंड बनाया गया इसमें डेरी सहकारी संगर्णों को ब्याच पर पहले से अधिक छूट का प्रावदान किया गया सरकार मिल्क प्लांट के आधुनिक करण पर भी हजारो करोड रुपे खर्च कर रही है इसी योजना के सहथ आज सावर काटा मिल्क उनियन के दो बड़े प्रजेस का उद्गाटन हुआ है इसमें प्रतिजी आठ सो टन प्रसुओं का चारा बनाने वाला आधुनिक प्लांट भी शामिल है बाई और बेनो मैं जब विक्सिट भारत के बात करता हूँ तो मेरा विश्वात सबका प्रयास इस बात पर है बारत अपनी आजाजी के सोवे वर्ष यानि 2017 तक विक्सिट भारत होने का संकल्प लिया है एक संस्ता के तोर पर अमुल के भी तब 75 साल होने वाले आपको भी आज यहां से नए संकल्प लेकर जाना है तेजी से बढ़ती हुई आबादी में पौश्टिक्ता को पूरा करने में आप सब की बड़ी भूमी का है मुझे यह जानकर खुची हुई कि अगले 5 साल में आप लोगों ने अपने प्लांट्स की प्रोसेशिंग चमता को दो गुना करने का लक्ष रखा है आज अमूल दुनिया की आठवी सब्चे बड़ी डेरी कंप्री है आपको इसे जल्द से जल्द दुनिया की सब्चे बड़ी डेरी कंप्री बना रहा है सरकार हर तरफ से आपके साथ खड़ी है और ये मोदी की गारंटी है एक बार फिर आप सभी को 50 वर्ष के इस पड़ाव पर पहुंचने की बहुत बहुत बढ़ाई और सुबकामनाय देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद